नमस्कार, मैं ashok kumar pandey, स्वागत है आपका टीसीएच पर। मनोज मुंतशिर और कंगना रनावत ये दो ऐसे लोग हैं जो अपनी अपनी फील्ड में बुरी तरह से फेल हो चुके हैं। मनोज मुंतशिर चप्पल उतार कर, जूते उतार कर जाते थे आदि पुरुष का डायलॉग लिखने, लेकिन जब आदि पुरुष रिलीज हुई तो उनके ऊपर चप्पल और जूते बरसने लगे। सोशल मीडिया पे आप वो कहानी जानते हैं। और उसके बाद अब बेचारे के पास कोई और रास्ता नहीं बचा है, यही बचा है कि IT cell जो स्क्रिप्ट लिख कर दे वो स्क्रिप्ट वो बेचारा पढ़ दे। तो महाराष्ट्र चुनाव में वैसी ही उसने स्क्रिप्ट पढ़ी, उस स्क्रिप्ट का जिक्र भी मैं नहीं करूंगा, क्या बोला क्या नहीं बोला उसका भी जिक्र नहीं करूंगा, क्योंकि नीचता जब हद को पार कर जाए, जब सांप्रदायिक नफरत फैलाने के लिए कोई पागल हो जाए, तो बेहतर यह है कि उसके लिखे उसके पढ़े पर ध्यान ही ना दिया जाए। जाहिर है आदि पुरुष के बाद वो हालत हुई है मनोज मुंतशिर की कि कोई पूछता नहीं है। सोशल मीडिया पर छाए रहते थे, टीवी चैनल पर छाए रहते थे, अब शक्ल भी नहीं दिखती है। तो तरीका क्या बचा हुआ है? तरीका यही बचा हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी की जितनी दलाली कर सकते हैं और वो दलाली करने के लिए जितनी नफरत फैला सकते हैं उतनी नफरत फैलाएं। महाराष्ट्र में जाकर लोगों को हिंदू मुसलमान सिखा रहे हैं और हिंदू धर्म बचा रहे हैं। उनसे तो सवाल पूछा जाना चाहिए कि जब उनको हिंदू देवताओं का चित्रण करने की आजादी मिली थी तो आदि पुरुष में कैसे उन्होंने हिंदू देवताओं का, देवियों का मजाक उड़ाया, कैसे उनको कार्टून बना के रख दिया, इस पर सवाल किया जाना चाहिए। वो अब सिखाएंगे कि हिंदू धर्म कैसे बचेगा और कैसे नहीं बचेगा। अरे भाई, जब इस देश में इतने साल मुगलों का शासन रहा, इतने साल अंग्रेजों का शासन रहा और हिंदू धर्म खतरे में नहीं आया, तो ये दो टके के लोग किसी धर्म को क्या बचाएंगे? वो लोग कहां से किसी धर्म को बचाएंगे जो सोने चांदी की कौड़ियों से बिक जाते हैं। ऐसे ही हमारी आदरणीय कंगना रनावत जी हैं। फ्लॉप फिल्मों का रिकॉर्ड बन रहा है और ये रिकॉर्ड टूटेगा अभी जब अगले महीने जनवरी में उनकी इमरजेंसी फिल्म रिलीज होगी। तेजस रिलीज हुई, बहुत शोर, बहुत कुछ, पता यह चला कि कोई देखने भी नहीं जा रहा था। सोशल मीडिया पे लगातार लिख रही थी, गई योगी आदित्यनाथ को दिखाई और भी जाने किसको किसको फिल्म दिखाई, लेकिन जनता अपने घर से निकलकर इनकी फिल्म देखने नहीं गई। मणिकर्णिका फिल्म आई, बड़ा शोर मचा, बड़ा शोर मचा, लेकिन मणिकर्णिका कोई देखने नहीं गया। आज जब मैं बैठा हुआ हूं तो झांसी वाली रानी का जन्मदिन है, महारानी लक्ष्मीबाई का जन्मदिन है। महारानी लक्ष्मीबाई हर हिंदुस्तानी के लिए इज्जत का सबब है, हर हिंदुस्तानी उनकी इज्जत करता है, हर हिंदुस्तानी याद करता है किस बहादुरी के साथ वो अंग्रेजों से लड़ी थी। लेकिन जो लोग अंग्रेजों की दलाली कर रहे थे, जो लोग अंग्रेजों के खिलाफ कभी खड़े ही नहीं हुए, जो लोग अंग्रेजों के पैरों में पड़े रहे, जो लोग अंग्रेजों से माफिया मांगते रहे, जो लोग पूरी आजादी की लड़ाई में गद्दार बने रहे, उनके साथ खड़े होकर आप महारानी लक्ष्मीबाई को याद करेंगी तो कोई महत्व नहीं देने वाला है। महाराष्ट्र में प्रचार करने गई थी, अब महाराष्ट्र में आखिर में तो यही सब हो सकता है, या तो हिंदू मुस्लिम नफरत फैलाओ तो उसके लिए भेज दिया गया भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता और अब सांसद हो गए हैं संबित पात्रा। संबित पात्रा का फेवरेट काम है rahul gandhi पर मजाक करना। rahul gandhi पर मजाक किया, लेकिन ये भूल गए कि उसी rahul gandhi ने इस बार लोकसभा में पूर्ण बहुमत नहीं पाने दिया और दो सहारों पर सरकार चल रही है। उसी rahul gandhi ने जीना हराम किया हुआ है संसद के अंदर। वही rahul gandhi संसद के अंदर विपक्ष का नेता है, जहां मामूली से एमपी पहली बार बने हैं संबित पात्रा, और बड़ी बात नहीं है कि यह पहली बार उनका आखिरी बार भी हो जाए। तो कंगना रानावत जी कह रही हैं कि नरेंद्र मोदी जी दुनिया के सबसे पॉपुलर नेता हैं। मैं उनको एक चुनौती देता हूं, जाती ही होंगी यूरोप, बड़े लोग हैं, जब चाहें तब उठ के जाके घूम सकते हैं। यूरोप चली जाए, किसी भी मुल्क में चली जाए, फ्रांस चली जाए, बेल्जियम चली जाए, डेनमार्क चली जाए, स्वीडन चली जाए या फिर पोलैंड चली जाए, किसी भी मुल्क में चली जाए और किसी सड़क पे घूमते हुए पूछें अमेरिका का राष्ट्रपति कौन है, सौ में से सौ लोग कहेंगे ट्रंप है। उसके बाद पूछे कि रशिया का प्राइम मिनिस्टर कौन है, सौ में से सौ लोग कहेंगे पुतिन है। उसके बाद पूछे भारत का प्रधानमंत्री कौन है, और सौ में से नौ लोग भी अगर नरेंद्र मोदी जी का नाम बता दें तब उनको दुनिया का सबसे पॉपुलर लीडर कहें। यहां बैठकर गोदी मीडिया जो उनको दुनिया का सबसे पॉपुलर लीडर बताता रहता है, उससे वो दुनिया में सबसे पॉपुलर नहीं हो पाएंगे। पिछली बार जी ट्वेंटी आपके हाथ ही हिंदुस्तान में ऐसे पेश किया गया कि बस मोदी से बड़ा तो कोई नेता ही नहीं है, जी ट्वेंटी से बड़ी कोई चीज ही नहीं है। जी ट्वेंटी के प्रेसिडेंट बन के उन्होंने कोई बहुत बड़ा तीर मार लिया है। इस बार फिर ब्राजील में हो रहा है जी ट्वेंटी, जरा जाके वहां पर देखिए, क्या वहां भी लूला ने, जो वहां के राष्ट्रपति हैं, यही सब नाटक किया है? नहीं, उन्होंने कोई नाटक नहीं किया है। उनको पता है ये सालाना त्योहार है, कल इंडिया में था, आज ब्राजील में है, कल किसी और कंट्री में होगा, कल किसी और कंट्री में होगा, ये सामान्य सी बात है। हाँ, हमारी गोदी मीडिया इस जरा सी बात को, इस सामान्य सी बात को इतना बढ़ा चढ़ा कर बताती है कि कंगना जी कह रही हैं कि मोदी जी दुनिया के सबसे पॉपुलर लीडर हैं। अब दुनिया में कितने पॉपुलर हैं ये तो दुनिया जानती ही है, बताने की जरूरत नहीं है। हिंदुस्तान में बैठकर और अपने मंच से जिसका जो मन में आए वो बोल सकता है। हकीकत क्या है वो सारी दुनिया जानती है। और कंगना रनावत जी की हकीकत ये है कि वो प्रचार कर रही थी किसी का, बगल में बेचारा खड़ा था, विधायक है अभी और अगला चुनाव लड़ रहा है, उसी का प्रचार करने गई थी कंगना रानावत जी और पहचान नहीं पाई कि वही व्यक्ति है जिसका वो प्रचार करने गई हैं। किसी और से पूछा, एक महिला बगल में थी, उनसे पूछा कि भाई ये आदमी कौन है, तो उसने बताया अरे यही तो है जिसका आप प्रचार करने आई हैं। तो राजनीति में आप इतनी निपुण हो चुकी हैं कि जिसका प्रचार करने गई हैं उसकी शक्ल नहीं पहचानती हैं और बात करेंगी rahul gandhi पर, बात करेंगी बड़ी बड़ी बात करेंगी इंटरनेशनल। जरा लोकल देख लीजिए कि जहां आप प्रचार करने गई हैं वहां के विधायक को नहीं पहचानती हैं। आप कह रही हैं मोदी जी एक एक घंटे बिना लिखे पढ़ लेते हैं, rahul gandhi कागज की पर्ची रखते हैं। अरे भाई, rahul gandhi तो कागज की पर्ची रखते हैं जिसमें चार पॉइंट नोट करते हैं। अगर मोदी जी के सामने टेलीप्रॉम्प्टर ना चले तो मोदी जी की जबान रुक जाती है। हमने देखा है उनको कि टेलीप्रॉम्प्टर जरा सा खराब हुआ था तो उस समय उनकी क्या हालत हो गई थी, चेहरा कैसा हो गया था। और टेलीप्रॉम्प्टर सामने रखने के बाद भी ठीक से नहीं बोल पाते हैं। बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ को बेटी पटाओ कर देते हैं। और भी कितनी गलतियां कर चुके हैं, बताने की जरूरत नहीं है। और बाकी टेलीप्रॉम्प्टर पर जो लोग लिख के देते हैं वो कितने खेल करते हैं वो तो छोड़ दीजिए, उस पर तो बहुत बात हो चुकी है। और इतने अगर मोदी जी घंटों बोल सकते हैं बिना कागज के, बिना टेलीप्रॉम्प्टर के, तो बताना चाहिए कंगना रानावत जी को कि कभी मीडिया के सामने बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं कर पाते। उस गोदी मीडिया के सामने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर पाते जो दिन रात मोदी जी का ही गुण गाती है। इंटरव्यू होता है, स्क्रिप्टेड इंटरव्यू होता है सारा का सारा। बीच में खबर यह आई थी कि वो जो इंटरव्यू होते हैं उसकी एडिटिंग भी मोदी जी के यहाँ ही जो उनकी टीम है वो करती है। अब ये कितनी सच है कितनी गलत है ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन ये तो उनको देख के ही समझ में आ जाता है कि पूरी तरह से स्क्रिप्टेड इंटरव्यू है जिसमें देश के प्रधानमंत्री से पूछा जाता है कि आप अपने बटुए में कितना पैसा रखते हैं, आम चूस कर खाते हैं या काट कर खाते हैं। देश की सबसे बड़ी समस्या है कि देश का प्रधानमंत्री आम चूस कर खाता है या काट कर खाता है। बेरोजगारी, गरीबी, इन सारी चीजों पर कोई सवाल पूछने की हिम्मत ही नहीं करता है और अगर पूछा भी जाता है तो बड़ा मीठा सा सवाल पूछ के निकल जाते हैं। आंकड़ों के दम पर कोई उनसे नहीं पूछता कि आपने हर साल जो दो करोड़ रोजगार देने की बात की थी, दस साल हो गए हैं आपको सत्ता में रहते हुए, वो बीस करोड़ रोजगार कौन से हैं? वो बड़े आराम से बैठकर बोलते हैं कि आपके स्टूडियो के बाहर जो पकौड़ी बेच रहा है वो भी रोजगार है। और पत्रकार की इतनी हिम्मत नहीं होती, पत्रकार तो अब बचे कहां हैं, जो एंकर और एक्टर हैं उनकी इतनी हिम्मत नहीं होती कि पलट के पूछ लें कि ये तो स्वरोजगार है, अपने घर का पैसा लगाकर किसी तरह से बेचारा पकौड़ियां बेचकर अपना घर चला रहा है, इसमें आपका क्या योगदान है।
इसमें सरकार ने क्या अपनी तरफ से किया है? हालत यह है कि उनकी एक राज्यपाल आनंदीबेन पटेल गोरखपुर यूनिवर्सिटी में गई थी, वहां पर दीक्षांत समारोह चल रहा था, सारे टॉपर बच्चे थे और उन टॉपर छात्रों को कुछ और कहने की जगह उन्होंने कहा कि सरकारी नौकरी की उम्मीद मत करना। इस पर किसी मीडिया की हिम्मत नहीं है कि पलट के सवाल पूछ ले। और कंगना रानावत कहती हैं कि बिना पढ़े बिना कागज देखे घंटों बोलते हैं, दुनिया जानती है कि अगर दो टेलीप्रॉम्प्टर बाएं और दाएं ना लगें तो मोदी जी की जबान नहीं खुलती है। महाराष्ट्र का चुनाव प्रचार खत्म हो चुका है, 20 तारीख को चुनाव होना है, यानी कल चुनाव होने हैं, वहां पर कल वोट पड़ेंगे। और बीते हुए कल की यानी 18 तारीख की घटना यह है कि वहां अनिल देशमुख जी के ऊपर पत्थर फेंके गए। अनिल देशमुख जी एनसीपी के बड़े नेता हैं, गृहमंत्री थे, उनको जबरदस्ती जेल में रखा गया। उन्होंने बहुत डिटेल में लिखा है, वो किताब भी आई है, उस पर हम कई बार बात भी कर चुके हैं कि कैसे अनिल देशमुख को फंसाया गया जेल जाने के लिए और उनसे कहा गया कि या तो उद्धव ठाकरे और sharad pawar के खिलाफ गवाही दो वरना तुम्हें जेल में सड़ना पड़ेगा। अनिल देशमुख जी ने जेल में सड़ना मंजूर किया। अशोक चौहान की तरह वो झुके नहीं और कल उनके ऊपर पत्थर मारा गया। और पत्थर तभी फेंका जाता है जब हार का डर सताता है। कौन जीतेगा कौन हारेगा इसमें तो आप भी जानते हैं कि आयोग से लेके मशीन से लेके जाने कौन कौन से खेल खेले जाएंगे, कितने लोगों के नाम काट दिए जाएंगे वोटर लिस्ट से, कितने लोगों को वोट नहीं देने दिया जाएगा। यूपी की घटना मैं आपको बताऊं, लालजी वर्मा जी जो सांसद हैं, वरिष्ठ नेता हैं, उनका उन्होंने आरोप लगाया कि उनको वोट देने से रोका गया। इसके पहले भी समाजवादी पार्टी ने कई जगह यह आरोप लगाया है कि उसके मतदाताओं का नाम वोटर लिस्ट से काट दिया गया। तो महाराष्ट्र में क्या-क्या खेल होगा, कौन जीतेगा कौन हारेगा, ये तो बात की बात है, लेकिन हार का डर कितना ज्यादा है आप इससे समझ लीजिए कि अनिल देशमुख के ऊपर पथराव किया गया। सारा हिंदू मुस्लिम करने के बाद आप सोचिए, झारखंड में ऐसा वीडियो बनाकर डाला भारतीय जनता पार्टी के IT cell ने भारतीय जनता पार्टी के अकाउंट से कि चुनाव आयोग को, जो आमतौर पर भारतीय जनता पार्टी को कुछ कहने से बचता है, उस चुनाव आयोग को भी उस वीडियो को रोकना पड़ा। आप समझ सकते हैं कि कितना भयानक, कितना घटिया, कितना गंदा, कितने सांप्रदायिक विद्वेष से भरा हुआ होगा वो वीडियो जिस पर चुनाव आयोग को भी कार्रवाई करनी पड़ी। वो सारा खेल महाराष्ट्र में भी करने की कोशिश की गई। हालांकि दो दिन पहले ही amit shah जी वहां से निकल लिए थे, उनकी चुनावी सभाएं थीं, उन चुनावी सभाओं को छोड़कर निकल लिए थे। इसके क्या मतलब हो सकते हैं कल मैंने आपको विस्तार में समझाने की कोशिश की थी, बताने की कोशिश की थी। वो मेरी राय है, किसी और की राय अलग हो सकती है। लेकिन अभी महाराष्ट्र के चुनाव की यह स्थिति है कि अगर दैनिक भास्कर की बात मानी जाए, जो सर्वे आ रहे हैं, लोकनीति का सर्वे पहले ही आ चुका था जो कह रहा था महाविकास अघाड़ी अभी आगे है, उसकी सरकार बन सकती है। अभी दैनिक भास्कर का जो सर्वे आया है वो भी यही कह रहा है कि 125 से 145 के बीच सीटें मिल सकती हैं महायुति को, यानी कि जो BJP का गठबंधन है वो 125 से 145 के बीच जा सकता है। 145 बहुमत का आंकड़ा है, जबकि इंडिया गठबंधन के लिए उसका जो आंकड़ा है वो है 132 से लेकर 155, 132 से 155 का है। यानी दैनिक भास्कर भी फिलहाल तो महाविकास अघाड़ी को एज they रहा है। अब चुनाव के बाद क्या होता है, क्या रिजल्ट आता है, ये तो आप भी देखेंगे, हम भी देखेंगे। लेकिन ये जो पागलपन है जिसमें मनोज मुंतशिर जैसा आदमी महाराष्ट्र में आग लगाने की कोशिश करता है हिंदू और मुसलमान के नाम पर, जिसमें मनोज मुंतशिर जैसा आदमी हिंदू रक्षा की बात जोड़ देता है महाराष्ट्र से, वो ये सवाल नहीं पूछता है कि महाराष्ट्र में रोजगार का क्या हाल है। वो ये सवाल नहीं पूछता है कि कैसे धारावी का पूरा का पूरा जो विकास का काम था वो एक ऐसी एजेंसी को कैसे दे दिया गया जिस पर अडानी का कब्जा है। वो ये सवाल नहीं पूछता है कि आरे के जंगल कटेंगे तो फिर मुंबई सांस कैसे लेगी। वो ये सवाल नहीं पूछता है कि महाराष्ट्र में विकास के काम सारे रुके क्यों हैं। वो ये भी सवाल नहीं पूछता है कि महाराष्ट्र जैसे स्टेट में क्यों किसान आत्महत्या कर रहे हैं। ये कोई सवाल नहीं है। सवाल है तो सिर्फ हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, क्योंकि हिंदू मुसलमान के अलावा कोई और ऐसी चीज है नहीं जिससे भारतीय जनता पार्टी मतदाताओं के बीच में चुनाव जीत सके। बाकी तो जो बाद में एजेंसियां हैं, सारा नाटक है, आप जानते हैं। कैलाश गहलोत आम आदमी पार्टी के नेता थे, मंत्री थे, कहते थे कि हनुमान की तरह मैं केजरीवाल की सेवा करूंगा, जैसे हनुमान ने राम की सेवा की थी वैसे ही मैं केजरीवाल की सेवा करूंगा। उनके ऊपर करप्शन के आरोप लगे और उसके बाद रातों रात वो आप छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। ऐसे लोगों की महाराष्ट्र में तो कोई कमी है ही नहीं। लेकिन महाराष्ट्र के चुनाव में एक और बहुत मजेदार चीज होने वाली है। दैनिक भास्कर का यह कहना है कि छोटी पार्टियां और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो हैं वो 20 से 25 सीटें जीत सकते हैं। अब अगर ये 20-25 सीटें लेके आते हैं तो यकीन जानिए अगर दोनों गठबंधनों को बहुमत नहीं मिलता है तो जबरदस्त खेल होगा और इस खेल में पैसा किसके पास है आप अच्छी तरह से जानते हैं। तो महाराष्ट्र का चुनाव अभी भी आप कह सकते हैं अधर में लटका हुआ है। कोई एक पार्टी ये नहीं कह सकती कि उसकी जीत तय है, हालांकि हर पार्टी ये दावा करेगी कि उसकी जीत पक्की है। लेकिन अभी फिलहाल इंडिया गठबंधन या आप वहां के लिए कहें महाविकास अघाड़ी जो है, जिसमें उद्धव ठाकरे की शिवसेना है, sharad pawar की एनसीपी है और कांग्रेस है, वो एच पे दिखाई दे रही है। चुनाव रिजल्ट क्या होता है ये तो रिजल्ट आने के बाद ही आपको भी पता चलेगा और मुझे भी पता चलेगा। एक और विवाद सामने आया है और वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, फेसबुक का विवाद। फेसबुक वैसे भी आप जानते हैं, ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का अपना मंच है। वहां पर अगर आप भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ कुछ लिख दें या फिर आप इजराइल के खिलाफ कुछ लिख दें तो तुरंत आपकी पोस्ट रिस्ट्रिक्ट हो जाती है। हमारा जो पेज है वहां पर, जो मेरा पेज है वहां पर, एक जमाने में वहां जब मैं वीडियोस डालता था तो अच्छी खासी शेयरिंग होती थी। आज वो वीडियोस डालने पर ऐसा लगता है कोई उसके ऊपर दबाकर बैठ जाता है, वो वीडियो आगे ही नहीं जाता है। तो फेसबुक का एक आंकड़ा आया है कि वहां पर किस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने फेसबुक एड्स पर अलग-अलग पेज बनाकर शैडो जो प्रचार किया है, वो उनके जो पेज है महाराष्ट्र अकाउंट, माझी लड़की बहन, महाबिघाड़ी, कसाईना सेठ, एकनाथ ब्रिगेड, हिंदुत्ववादी बाना, एकनाथ को वापस लाओ, इस तरह के तमाम सारे शैडो पेजेज बनाकर आप जस्ट सोचिए कि कम से कम सवा चार करोड़ रुपए भारतीय जनता पार्टी ने खर्च किए हैं केवल फेसबुक पर प्रचार के लिए। इसकी तुलना में महाविकास अघाड़ी का जो खर्च है वो आधे से भी बहुत कम है, केवल 1.37 करोड़ बताया जा रहा है। और बाकी फेसबुक को जिस तरह से मैनेज किया जाता है वो बताने की जरूरत नहीं है, आप अच्छी तरह से जानते हैं। तो चुनाव जीतने के लिए कुछ भी किया जा सकता है, कुछ भी किया जा रहा है, लेकिन सबसे दुर्भाग्यपूर्ण है कि इतने सारे सहारे होने के बावजूद, अकूत पैसा, एजेंसियों पर पूरा कब्जा, ये सारा कुछ होने के बावजूद हिंदू मुसलमान के नाम पर जो जहर बोया जा रहा है चुनाव से ठीक पहले, ये वो जहर है जो लोगों की नसों में उतरता है, जनता की नसों में उतरता है और उसके बाद देश को धीरे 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 कमजोर करता चला जाता है। चुनाव खत्म हो जाते हैं, सरकारें बन जाती हैं, लेकिन ये जो सांप्रदायिक और धार्मिक नफरत का जहर डाला जाता है ये इतनी जल्दी बाहर नहीं होता है, जो देश के लिए बेहद खतरनाक है। ये लोग जो पैसों के लालच में या नाम के लालच में या किसी डर से या किसी और वजह से सांप्रदायिक नफरत का जो जहर जनता के सीने में उतारना चाहते हैं, वो नहीं जानते कि वो देश के सीने में जहर डाल रहे हैं, देश की भावना को मार रहे हैं। और इतिहास में उनका नाम जब लिखा जाएगा तो गद्दारों की तरह लिखा जाएगा, उनकी तरह लिखा जाएगा जो देश जोड़ने की जगह देश तोड़ने की कोशिश कर रहे थे। हमारी कोशिश अपने चैनल पर यही होती है कि इस तरह की जो साजिशें हैं, इस तरह की जो कोशिशें हैं, उनका मुंहतोड़ जवाब दे सकें। आप लोग वीडियोस देखते हैं, आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। अगर आपको लगता है कि हमारे वीडियोस काम के हैं तो इनको दूर तक पहुंचाइए। अगर अभी तक चैनल Subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए।
और अगर आप हमारी मुहिम के साथ जुड़ना चाहते हैं, हमें ताकत देना चाहते हैं, तो तीन रुपए रोज से भी कम पर आप हमारी Membership ले सकते हैं। आप हमें सीधी मदद कर सकते हैं, सुपर थैंक्स दे सकते हैं और आप हमारी टी शर्ट्स खरीद सकते हैं। हमने कोशिश की है कि कुछ इस तरह की टी शर्ट्स डिजाइन करें जिससे एक पॉजिटिव मैसेज लोगों के बीच में जा सके। आप साथ जुड़ेंगे तो यकीन जानिए हमारी हिम्मत बढ़ेगी और हम पूरी ताकत से इन बातों को लगातार कहते रह सकेंगे। आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया।